भीगती आंखों के मंजर नहीं देखे जाते, भीगती आंखों के मंजर नहीं देखे जाते, हमसे अब इतने समंदर नहीं देखे जाते। भीगती आंखों के मंजर नहीं देखे जाते, हमसे अब इतने समंदर नहीं देखे जाते। हमसे मिलना है तो जरा सादा मिजाजी से मिलो, आईने भेस बदल के नहीं देखे जाते। वजदारी तो बुजुर्गों की अमानत है मगर हमसे ये बिकते हुए जेवर नहीं देखे जाते। जब जिंदा रहना है तो हालातों से डरना कैसा, जिंदा रहना है तो हालातों से डरना कैसा, जंग लाजमी हो तो लश्कर देखे नहीं जाते। हेलो नमस्कार दोस्तों, मैं पूजा चाहर career bnao यूट्यूब चैनल पे आपका हार्दिक स्वागत करती हूँ, हार्दिक अभिनंदन करती हूँ। तो देखिए, career bnao जो टीम है वो आपके लिए यानी कि CRPF के सुरमाओं के लिए जो ब्रह्मास्त्र सीरीज स्टार्ट कर रखी है, उसी कड़ी में आज आपकी छठवीं क्लास है। देखिए, career bnao टीम की लगातार 7 बजे से 10 बजे तक लगातार कंटिन्यू क्लास हो रही है। जुड़े रहिए और अपने सपनों को दीजिए उड़ान, अपने सपनों को लगाइए चार चांद। career bnao टीम आपके साथ है। देखिए, शाम को रोज 7 बजे से होती है आपकी हिंदी की क्लास, 8 बजे से होती है आपकी करनी सिंह जी राठौड़ सर की क्लास, और 9 बजे से रोज लीजिए लाइव क्लास आती है अपनी जीके की। हरीश सर आपको रोज लाइव आ रहे हैं आपके लिए, तो जुड़िए उनके साथ और लगाइए अपनी तैयारी को चार चांद। तो देखिए, बढ़ते हैं अपनी क्लास की तरफ। MCQ series अपना as a rapid revision batch चल रहा है, उसी कड़ी में आज आपकी 6 क्लास, छठवीं क्लास है। 5 क्लास आपकी पहले से हो चुकी है। यदि आप इस मंच पे पहली बार है तो एक बार आप पीछे की सारी वीडियोस देख लीजिए, क्योंकि हिंदी में आपको 25 में से 25 क्वेश्चन सही करवाने का जिम्मा मेरा है, क्योंकि हिंदी एक बहुत ही स्कोरिंग सब्जेक्ट है। यदि दूसरा कोई भी सब्जेक्ट है, यदि वो आपका थोड़ा वीक है तो हिंदी का स्कोर आप अच्छा करो ना। यदि आप फुल में से फुल लेके आओगे, यानी कि 25 में से आप 25 नंबर लेके आते हैं, तो यदि बाकी किसी सब्जेक्ट में यदि थोड़ा सा भी आपका स्कोर डाउन रहता है तो वो आपको इक्वल कर लेगा और आपका सिलेक्शन हो जाएगा। हमें देखिए कुछ नहीं चाहिए, बस हमें आपका सिलेक्शन चाहिए, चाहे कुछ भी करो, दिन में थोड़ी पढ़ो, शाम को रोज 7 से 10 आप क्लास लीजिए। तो MCQ देखो, किसी टॉपिक को पढ़ने के बाद जब तक आप उसकी MCQ नहीं लगाओगे तब तक आपका वो टॉपिक क्लियर नहीं होता है। बढ़ते हैं देखिए पहले क्वेश्चन की तरफ। पहला क्वेश्चन अपना है, दिए गए मुहावरे का सही अर्थ है। दिए गए मुहावरे का सही अर्थ है। मुहावरा क्या है? अंधी खोपड़ी। अंधी खोपड़ी मुहावरे का सही अर्थ है। पहला आपका ऑप्शन है अंधेरा दिखाना, दूसरा आपका ऑप्शन है मूर्ख, तीसरा आपका ऑप्शन है कुछ भी समझ न आना, तो 4 नंबर आपका ऑप्शन है गलत काम। आंसर बताइए फटाफट, दिए गए मुहावरे का सही अर्थ है। तो देखिए मुहावरा आपका है अंधी खोपड़ी। अंधी खोपड़ी किसको कहते हैं? मूर्ख को। ऑप्शन नंबर 2 है वो आपका बिल्कुल राइट है। अंधी खोपड़ी मुहावरे का अर्थ होगा मूर्ख। अगला आपका क्वेश्चन है, बहुत तेज चलना वाक्यांश के लिए एक शब्द है। ये जो क्वेश्चन है वो आपके वोकैब से उठाए गए हैं, ग्रामर के क्वेश्चन भी आपके आएंगे, सारे जो टॉपिक है उनसे आपके अलग अलग क्वेश्चन लिए गए हैं। ये आपका है बहुत तेज चलना वाक्यांश के लिए एक शब्द है। पहला आपका ऑप्शन है शाश्वत, दूसरा आपका ऑप्शन है द्रुतगामी, तीसरा आपका ऑप्शन है नवजात और 4 नंबर आपका ऑप्शन है कर्मठ। आंसर बताइए फटाफट। बहुत तेज चलना वाक्यांश के लिए एक शब्द है। तो देखिए बहुत तेज चलना वाक्यांश के लिए एक शब्द होता है द्रुतगामी। द्रुतगामी का अर्थ होता है बहुत तेज चलना। अब एक ऑप्शन अपना ऑप्शन नंबर 2 आपका बिल्कुल राइट है। इसके अतिरिक्त देखिए शाश्वत, शाश्वत का होता है अपना ऑपोजिट होता है नश्वर। नश्वर का विलोम क्या हो जाएगा? शाश्वत। नवजात की बात करें तो नवजात होता है जो अभी अभी पैदा हुआ है, जो अभी अभी पैदा हुआ है, यानी कि जिसने अभी अभी जन्म लिया उसे कहते हैं नवजात। इसके अलावा कर्मठ, कर्मठ के विलोम की बात करें तो कर्मठ का विलोम होता है निठल्ला। कर्मठ का विलोम क्या होता है? निठल्ला। तो आप देख लीजिए आपको कर्मठ बनना है या फिर निठल्ला। चलिए आंसर क्या होगा? बहुत तेज चलने वाला वाक्यांश के लिए एक शब्द हो जाएगा द्रुतगामी, ऑप्शन नंबर 2। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। चक्रधर शब्द का समास विग्रह है। क्वेश्चन क्या है? चक्रधर शब्द का समास विग्रह है। पहला आपका ऑप्शन है चक्र है धर में जिसके, दूसरा आपका ऑप्शन है चक्र है अधर में जिसके, तीसरा है चक्र धारण किया है जिसने, और 4 नंबर आपका ऑप्शन है चक्र है घर में जिसके। तो देखिए चक्रधर शब्द की बात करते हैं। चक्रधर जो शब्द है इसमें आपके क्वेश्चन में दे रखा है उसमें समास कौन सा है? समास आपका हो जाएगा बहुव्रीहि समास, यानी कि जिसने चक्र धारण किया है, यानी चक्र धारण किया है जिसने। अब बहुव्रीहि जो समास है उसका क्या अर्थ होता है? बहुव्रीहि समास है उसमें ना तो प्रथम पद प्रधान होता है ना ही द्वितीय पद प्रधान होता है। बहुव्रीहि समास में कोई अन्य ही तीसरा पद प्रधान होता है, यानी कि कोई अन्य शब्द के लिए वो शब्द है वो रूढ़ होता है। तो चक्रधर का समास विग्रह क्या हो जाएगा? चक्र धारण किया है जिसने। ऑप्शन नंबर सी है वो आपका बिल्कुल राइट है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका, उल्लास शब्द का सही संधि विच्छेद है। उल्लास शब्द है उसका सही संधि विच्छेद है। देखिए संधि का क्वेश्चन आपको खुद करना है। संधि, समास, उपसर्ग और प्रत्यय, ये 4 टॉपिक तो आपको ऐसे करने हैं। इसमें आपको शब्द देखना है, शब्द देख के उसमें से उसका विखंडन करके फिर उसके आंसर करने हैं। तो संधि का क्वेश्चन आप बताइए फटाफट। उल्लास शब्द है उसका सही संधि विच्छेद क्या है? पहला आपका ऑप्शन है उत प्लस लास, दूसरा आपका ऑप्शन है डल प्लस लास, तीसरा आपका ऑप्शन है उल प्लस आस और 4 नंबर आपका ऑप्शन है डल प्लस आलास। आंसर बताइए फटाफट। उल्लास शब्द का सही संधि विच्छेद। देखिए एक एक ऑप्शन उठाते हैं। सबसे पहले देखिए उल्लास शब्द, सबसे पहले उल्लास शब्द आपको लिखना आना चाहिए कि वर्तनी की दृष्टि से उल्लास जो शब्द है वो कैसे लिखा जाता है। अब उल्लास शब्द के विखंडन की बात करें, मैंने कितनी बार बता दिया आपको, संधि का अर्थ होता है जब दो या दो से अधिक वर्ण मिलते हैं और उनके बाद उनमें जो विकार उत्पन्न होता है उसे अपन क्या कहते हैं, संधि। उल्लास शब्द की बात करें, सबसे पहले शब्द को आप बोलिए, सबसे पहले आप शब्द को बोलिए उल्लास। उल्लास बोलेंगे तो ध्वनि क्या आएगी, लास की, यानी कि प्लस के बाद आपको क्या लिखना है, मूल शब्द लिखना है। तो उल्लास में मूल शब्द क्या है, आस। उल्लास में मूल शब्द आपका क्या आ जाएगा, लास। अब बाकी जो बचता है वो एज it is लिखना है। देखिए उत प्लस लास, जब इसको जोड़ते हैं तो क्या हो जाएगा, उल्लास हो जाएगा। अब संधि की बात करें, संधि मैंने बताया था यदि स्वर के स्थान पे परिवर्तन हो रहा है तो उसमें हो जाएगी स्वर संधि, यदि व्यंजन के स्थान पे परिवर्तन हो रहा है तो उसमें व्यंजन संधि, और यदि विसर्ग के स्थान पे परिवर्तन हो रहा है तो उसमें विसर्ग संधि। तो इसमें देखिए तय क्या है, तय है आपका व्यंजन। अब व्यंजन के स्थान पे परिवर्तन हो रहा है मीन्स व्यंजन संधि। तो उल्लास जो शब्द है उसमें आपकी हो जाएगी व्यंजन संधि। अब आपको देखो ऑप्शन में से आंसर निकालने आने चाहिए। एग्जामिनर है वो आपको क्वेश्चन के साथ ही आंसर देता है, लेकिन आपको निकालने नहीं आते हैं। सबसे पहले तो आपको ऑप्शन काटने आने चाहिए। पहला आपका ऑप्शन है देखिए उत प्लस लास, ये आपका एक नंबर है वो सही है। दूसरा आपका ऑप्शन है देखिए डल प्लस लास। अब देखिए शब्द है आपका उल्लास, शब्द है आपका उल्लास। अब इसमें क्या दे रखा है, आस जो मूल शब्द है वो तो आपका सही है, लेकिन जो डल है, सॉरी जो लास है वो तो ठीक है, लेकिन डल कहाँ से आया, डल कहाँ से लेके आओगे, यहाँ तो है उल, उल का डल, ये तो ये ऑप्शन भी आपका कट गया। अब तीसरा आपका ऑप्शन है उल प्लस आस, उल प्लस आस, तो उल नाम से कोई शब्द नहीं होता है। आस ठीक है, यदि आपने देखा आस यदि मूल शब्द है तो उससे पहले उल आ गया, तो उल क्या है, कोई शब्द नहीं होता है व्याकरण में, तो ये ऑप्शन भी आपका कट गया। अब 4 नंबर है वही डल का रोड़ा है इसमें भी, तो डल इसमें भी गलत है, तो यानी कि 4 नंबर ऑप्शन भी आपका गलत है। आपको ऑप्शन में से आंसर निकालने आने चाहिए। यदि आपको कोई क्वेश्चन नहीं भी आ रहा है तो उसका जो ऑप्शन है उनको एनालिसिस कीजिए और उसमें देखिए, उसमें सबसे पहले आप कीजिए शब्द है मूल शब्द वो ढूंढिए, शब्द को बोलिए और उसमें से मूल शब्द ढूंढिए और प्लस के बाद मूल शब्द लिख दीजिए और बाकी जो बचता है उसको प्लस से पहले लिख दीजिए। यही क्या है, संधि है। सेम यही कॉन्सेप्ट है वो आपके समास पे चलेगा। ऑप्शन नंबर 1 है वो आपका बिल्कुल सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, जंगम का विलोम शब्द है, ये भी आपका क्वेश्चन है वो वोकैब से लिया गया है, विलोम शब्द से। तो जंगम का विलोम शब्द पूछा है। पहला आपका ऑप्शन है संप्रदाय, दूसरा आपका ऑप्शन है साधु, तीसरा आपका ऑप्शन है स्थावर और 4 नंबर आपका ऑप्शन है चर। आंसर बताइए फटाफट, जंगम जो शब्द है उसका विलोम क्या है? तो देखिए जंगम के विलोम की बात करें, जंगम शब्द का विलोम होता है स्थावर। जंगम का होता है विलोम स्थावर। इसके अतिरिक्त बात करें अथय होता है, अथय का विलोम होता है इति। इसके अलावा होता है श्री गणेश, एक होता है श्री गणेश, श्री गणेश का आपका विलोम होता है इति श्री। एक शब्द होता है आपका उन्मुख, एक होता है आपका उन्मुख, उन्मुख का विलोम क्या हो जाएगा? विमुख। इसके अतिरिक्त एक शब्द होता है आपका सदाचार, सदाचार के विलोम की बात करें तो होता है कदाचार। सदाचार का विलोम क्या होता है? कदाचार। तो ये भी ध्यान रखना आप, कई बार एग्जाम में पीछे के एग्जाम्स में ये पूछे हुए हैं। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? जंगम का विलोम शब्द है कौन सा हो जाएगा? स्थावर। ऑप्शन नंबर 3 है वो आपका बिल्कुल राइट। अगला आपका क्वेश्चन है, असुर शब्द के समान अर्थ वाला शब्द चुनिए। यानी कि ये क्वेश्चन आपका समानार्थी शब्द से, असुर जो शब्द है उसका समानार्थी पूछा गया है। पहला आपका ऑप्शन है भृत्य, दूसरा आपका ऑप्शन है धनुज, तीसरा आपका ऑप्शन है दर्प और 4 नंबर आपका ऑप्शन है कर। आंसर बताइए फटाफट आंसर कीजिए। असुर शब्द के समान अर्थ वाला शब्द कौन सा है? तो देखिए असुर का समानार्थी शब्द होता है धनुज। असुर के अर्थ की बात करें तो असुर का अर्थ होता है राक्षस, दैत्य। तो असुर जो शब्द है वो किसका समानार्थी है? धनुज का, राक्षस का और दैत्य का। तो आंसर नंबर 2 आपका बिल्कुल राइट है। आगे देखिए अगला क्वेश्चन है आपका, अगला है रिक्त स्थान के लिए निर्देशानुसार उचित विकल्प का चयन कीजिए। देखिए ऑप्शन क्वेश्चन का आपका, तुम जाकर डॉक्टर को दिखा लो, रिक्त स्थान भी देरी मत करो। ये क्या आपका परिणामवाचक क्रिया विशेषण है। ये क्या है? परिणामवाचक क्रिया विशेषण है। रिक्त स्थान की पूर्ति करनी है निर्देशानुसार। तो देखिए क्वेश्चन है तुम जाकर डॉक्टर को दिखा लो, रिक्त स्थान भी देरी मत करो। अब ऐसे क्वेश्चन के लिए मैंने आपको क्या बताया था, ऐसे क्वेश्चन है उनके लिए आप एक एक ऑप्शन उठाइए और जहां भी रिक्त स्थान आता है उनके स्थान पे रख रख के देखिए। अब जो भी ऑप्शन है वो आपको जमता है, आपको अच्छा लगता, आपको अच्छा नहीं एग्जामिनर को जो अच्छा लगता है, आपको तो कुछ भी अच्छा लग सकता है, आपको अच्छा नहीं एग्जामिनर को जो ऑप्शन अच्छा लग रहा है वो रख के देखिए। वो ये नहीं कि जो भी ऑप्शन यहाँ पे जमेगा। देखिए पहला आपका ऑप्शन है, देखिए के दूर, के दूर ऑप्शन को उठाइए, के दूर को रिक्त स्थान पे रखिए, के दूर को।
और जो वाक्य है उसको बोल के देखिए। जब तक आप बोल के नहीं देखोगे, देखो बैठे बैठे ऑप्शन देखते रहोगे तो उसमें सारे सही लगेंगे आपको। एक एक ऑप्शन को उठाइए और रिक्त स्थान पे रखिए। अब देखिए पहला आपका ऑप्शन है के दूर, तुम जाकर डॉक्टर को दिखा लो, के दूर भी देरी मत करो। बताइए सुंदर लग रहा है क्या? अच्छा लग रहा है? नहीं लग रहा, तो देखिए ऑप्शन आपका गलत हो जाएगा। दूसरा ऑप्शन उठाइए, कहीं, कहीं ऑप्शन को रखिए रिक्त स्थान पे। अब देखिए तुम जाकर डॉक्टर को दिखा लो, कहीं भी देरी मत करो। अब बोल के देखिए, तुम जाकर डॉक्टर को दिखा लो, कहीं भी देरी मत करो। बताइए अच्छा लग रहा है क्या आपको? नहीं, एग्जामिनर को अच्छा लगना, आपको नहीं लगना, एग्जामिनर को लगना है। देखिए जच रहा है क्या? तुम जाकर डॉक्टर को दिखा लो, कहीं भी देरी मत करो। तो देखिए ये भी नहीं जम रहा है, तो ऑप्शन नंबर 2 भी आपका गलत हो गया। तीसरा आपका ऑप्शन है के कारण, तीसरा आपका ऑप्शन है के कारण। अब रिक्त स्थान के पे रखिए के कारण। बोलिए, बोल के देखिए सबसे पहले वाक्य को, तुम जाकर डॉक्टर को दिखा लो, के कारण भी देरी मत करो। बोल के देखो, बताइए जम रहा है क्या? तुम जाकर डॉक्टर को दिखा लो, के कारण भी देरी मत करो, तो ये भी नहीं जम रहा, मतलब ऑप्शन नंबर 3 है वो भी गलत हो गया। अब देखिए यदि ऐसे क्वेश्चन वो आपको नहीं भी आ रहे हैं ना, तो आप ऑप्शन को इसमें टिका दीजिए, ऑप्शन लगा लगा के देखिए, जो जम रहा है, जो अच्छा लग रहा है, जो बोलने में आपको अच्छा फील हो रहा है, वही आपका आंसर हो जाएगा। तो पहला भी नहीं जम रहा है, दूसरा भी नहीं जम रहा है, तीसरा भी नहीं जम रहा है। अब यदि बिल्कुल आपको ठीक भी नहीं लग रहा है ना, तो जाओगे कहाँ? ऑप्शन कितने होते हैं एग्जाम में? 4 होते हैं, तो ऑप्शन नंबर 4 है वो आपका बिल्कुल राइट है। देखिए बिल्कुल जो शब्द है उसको रखते हैं। तुम जाकर डॉक्टर को दिखा लो, बिल्कुल भी देरी मत करो, बिल्कुल भी देरी मत करो, यानी कि 4 नंबर ऑप्शन है वो आपका बिल्कुल सही है। अगला देखिए, अगला है शक्ति संज्ञा शब्द से बनने वाला सही विशेषण वाला विकल्प चुनिए। शक्ति संज्ञा है, शक्ति जो संज्ञा है उसका विशेषण पूछा है। तो पहला आपका ऑप्शन है शक्तिवर्धक, दूसरा आपका ऑप्शन है शक्तिशाली, तीसरा आपका ऑप्शन है शक्तिरोधक, 4 नंबर आपका ऑप्शन है सशक्त। आंसर बताइए फटाफट। शक्ति जो संज्ञा है, शक्ति से बनने वाला विशेषण कौन सा होगा? देखिए संज्ञा शब्द होते हैं जिनकी जो विशेषता बताते हैं संज्ञा और सर्वनाम की, उसे कहते हैं अपन विशेषण। अब ये क्वेश्चन है वो देखने में आपको इजी लग सकता है, लेकिन बड़ा ही कंफ्यूजिंग क्वेश्चन है, ये पूछा हुआ क्वेश्चन आपके एग्जाम में। अब देखो शक्ति, अपन शक्तिवर्धक भी शब्द तो सही है और शक्तिशाली भी सही है और शक्तिरोधक भी और सशक्त। देखिए ये ऑप्शन चारों जो वर्ड है ये चारों सही है, लेकिन देखिए पूछा आपको विशेषण, तो शक्ति से विशेषण कौन सा बनेगा ये देखना है। तो देखिए शक्ति है, ये संज्ञा शब्द है और इससे बनने वाला विशेषण हो जाएगा शक्तिशाली।
क्या हो जाएगा? शक्तिशाली। तो ऑप्शन नंबर 2 है वो आपका बिल्कुल राइट है। देखिए ये चारों जो वर्ड है, वर्ड तो ये भी सही है, लेकिन आपको क्या करना है, पहले क्वेश्चन पढ़ना है कि क्वेश्चन में आपको पूछ रहा है क्या एग्जामिनर। सबसे पहले आपको क्वेश्चन ढंग से पढ़ना है, फिर आपको ऑप्शनों में जाना है। कई बार क्वेश्चन में नहीं पूछता रहता और अपन जोश जोश में इजी देखिए एक नंबर ऑप्शन टिक करके आ जाते हैं और बाहर आके देखते हैं एग्जाम हॉल से, तब पता चलता है कि इसमें नहीं पूछा था। तो ऑप्शन नंबर 2 है वो आपका बिल्कुल राइट। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन अपना है, निम्नलिखित प्रश्न में दिए गए विकल्पों में से रेखांकित शब्द के आधार पर सर्वनाम के सही भेद को पहचानिए। ये क्वेश्चन आपका सर्वनाम से लिया गया है। क्या पहचानना है? सर्वनाम पहचानना है। तो वाक्य क्या है? कोई आपसे मिलने आया है, कोई आपसे मिलने आया है, इसमें कौन सा सर्वनाम का भेद है? पहला आपका ऑप्शन है अनिश्चयवाचक सर्वनाम, दूसरा आपका ऑप्शन है प्रश्नवाचक सर्वनाम, तीसरा आपका ऑप्शन है संबंधवाचक सर्वनाम और 4 नंबर आपका ऑप्शन है निजवाचक सर्वनाम। आंसर बताइए फटाफट, कौन से जो विकल्प है वो सही है? कोई आपसे मिलने आया है, कोई है। देखिए कोई जो वर्ड है इसमें देखो कोई निश्चितता नहीं है, कोई संबंध नहीं है, कोई प्रश्न नहीं है और कोई निजता नहीं है। यानी कि सर्वनाम शब्द होते क्या है? सर्वनाम शब्द होते हैं संज्ञा के स्थान पे प्रयुक्त होने वाले शब्द। यानी कि देखो आपकी संज्ञा है जैसे मोहन, मोहन आपकी संज्ञा है। अब इसके स्थान पे अपन प्रयुक्त कर सकते हैं कोई या फिर क्या, एनीवेज को कुछ भी वर्ड आप यूज कर सकते हो। तो मोहन के स्थान पे यहाँ पे लिखा है कोई आपसे मिलने आया है, तो कोई आया मतलब आपको पता है कि कौन आया है? नहीं पता ना। तो देखिए कोई आया मतलब अनिश्चित है, कोई भी हो सकता है, अनिश्चित है। तो इसमें सर्वनाम भी कौन सा हो जाएगा? देखिए मैंने पहले भी बताया था आपको ऑप्शन में आंसर मिल जाएंगे आपको, बस आपको ढंग से पढ़ना है उनको और आपको आंसर निकालने आने चाहिए। तो कोई जो वर्ड है वो होता है अनिश्चयवाचक सर्वनाम। अब निजवाचक जो सर्वनाम है, जैसे निजवाचक सर्वनाम में खुद की यानी कि स्वयं की फीलिंग्स आएंगी, यानी खुद का वर्णन आएगा। और इसमें अनिश्चयवाचक है, इसमें पता नहीं होता कि इसमें जो संज्ञा है वो कौन है, तो इसमें क्या आ जाएगा? अनिश्चयवाचक सर्वनाम। अगला क्वेश्चन है, उस विकल्प का चयन कीजिए जिसमें जो शुद्ध वाक्य है उसका सबसे अच्छा विकल्प है। ये क्वेश्चन आपका है शुद्ध अशुद्ध वाक्य से लिया गया है। पहला आपका ऑप्शन है मैंने आज नई कमीज डाली। दूसरा आपका ऑप्शन है मैंने आज कमीज नहीं पहनी।
तीसरा आपका ऑप्शन है मैंने डाली आज नई कमीज। 4 नंबर आपका ऑप्शन है मैंने आज नई कमीज पहनी। बोल बोल के देखिए इनको, ऑप्शंस को अलग अलग है, उनको बोल बोल के देखिए, जो जमता है वही सही होगा। जमना आपको इन एग्जामिनर को भी जमना चाहिए। पहला आपका ऑप्शन है मैंने आज नई कमीज डाली। डाली कोई कचरा तो है नहीं जो डालेंगे, तो क्या है, कमीज है, तो कमीज क्या की जाती है, पहनी जाती है, ना कि डाली जाती है। तो पहला ऑप्शन तो आपका वैसे कट हो गया। दूसरा है मैंने आज कमीज नहीं पहनी। मैंने आज कमीज नहीं पहनी, क्या नहीं पहनी, नहीं क्या है, कमीज है, तो कमीज की विशेषता बता रहा है नया जो शब्द है वो, तो कमीज से पहले आएगा ना, तो ये क्या हो गया आपका कर्म भंग संबंधी अशुद्धि होगी, कर्म भंग संबंधी अशुद्धि। अब देखो 2 नंबर ऑप्शन भी आपका कट गया। तीसरा है मैंने डाली आज नई कमीज। देखो डाली दिख गया, मीन्स ये ऑप्शन भी आपका कट गया, डाली दिख गया तो कमीज है वो डाली नहीं जाती है, कमीज क्या की जाती है, पहनी जाती है। तो ऑप्शन नंबर 3 है वो भी आपका गलत हो गया। अब बच्चा आपका 4 नंबर ऑप्शन अब आपको नहीं भी आ रहा है तो बिना देखे कर दो आंसर, क्योंकि 3 तो काट चुके हैं ना आप पहले से, तो 4 नंबर जो ऑप्शन है वो बिल्कुल आपका राइट है। क्या कि मैंने आज नई कमीज पहनी है, मैंने नहीं पहनी है, क्वेश्चन बता रहा है कि मैंने आज नई कमीज पहनी है, तो ऑप्शन नंबर 4 है वो आपका बिल्कुल सही है। अगला क्वेश्चन है निम्नलिखित प्रश्न में 4 विकल्पों में से उस विकल्प का चयन कीजिए जो दिए गए शब्द के लिए बहुवचन का सबसे अच्छा विकल्प है। ये क्वेश्चन आपका वचन से, तो देखिए वचन क्या होते हैं, वचन अपना होता है, देखिए हिंदी में 2 होते हैं, एक होता है एक वचन, एक होता है बहुवचन। ठीक है, अब पहला आपका ऑप्शन है तस्वीर, दूसरा आपका ऑप्शन है तस्वीरों, तीसरा आपका ऑप्शन है तस्वीरें और 4 नंबर आपका ऑप्शन है तस्वीरें। कोई भी शब्द उसको बोलो पहले, चाहे एक वचन में पूछ रहा है, चाहे आपके संधि में पूछ रहा है, चाहे आपके समास में पूछ रहा है, चाहे आपके उपसर्ग में पूछ रहा है, चाहे आपके प्रत्यय में पूछ रहा है, चाहे शब्द शुद्धि में पूछ रहा है। सबसे पहले तो आपको मन ही मन उस शब्द को बोलना है। एग्जाम हॉल में जोर जोर से बोलोगे तो वैसे ही निकाल देंगे, मन मन में बोलना है। देखिए तस्वीर बोलना है, तस्वीर शब्द की बात करते हैं, बहुवचन पूछा है। अब तस्वीर क्या है, एक वचन है, यानी कि किसी एक तस्वीर की बात की जा रही है, मतलब तस्वीर तो क्या हो गया, एक वचन हो गया। तो पहला जो ऑप्शन है वो तो आपका वैसे कट गया। दूसरा आपका जो शब्द है वो है आपका तस्वीरों, तस्वीरों शब्द है वो भी आपका गलत हो जाएगा। तीसरा है तस्वीरें, तीसरा क्या है, तस्वीरें। अब देखिए तस्वीर शब्द में वी की मात्रा यदि बड़ी आ रही है तो तस्वीरें में भी तो बड़ी आएगी ना, उसमें अपन चेंज क्यों करेंगे। तो देखिए तस्वीर का आपका क्या हो जाएगा, तस्वीरें।
तस्वीर का हो जाएगा तस्वीरें। तो ऑप्शन नंबर 4 वो आपका बिल्कुल सही है। नेक्स्ट है अगला क्वेश्चन आपका, निम्नलिखित प्रश्न में 4 विकल्प दिए गए हैं जिनमें से उस विकल्प का चयन कीजिए जो दिए गए शब्द का सही स्त्रीलिंग शब्द है। ये आपका लिंग से दिया गया। देखिए इसमें आपकी ग्रामर और वोकैब दोनों चीजें आती है। ग्रामर का तो देखिए मैंने आपको एक ही फंडा बताया मूल शब्द वाला, दूसरा है वोकैब। तो देखिए वोकैब के जो क्वेश्चन है वो भी आपको इन्हीं क्लासों से मिल जाएंगे, क्लास लेते रहिए आप रोज। देखिए पहला आपका ऑप्शन है तपस्विनी। तपस्वी जो वर्ड है उसका स्त्रीलिंग पूछा है, तपस्वी जो वर्ड है उसका स्त्रीलिंग शब्द पूछा है। तो पहला आपका ऑप्शन है तपस्विनी, दूसरा है तपस्विनी, तीसरा है तपस्वीन और 4 नंबर आपका ऑप्शन है तपस्वी। तो आंसर बताइए फटाफट, कमेंट कीजिए आंसर को। तपस्विनी, तपस्विनी, तपस्वीन और तपस्वी। तो देखिए तपस्वी का स्त्रीलिंग रूप होता है तपस्विनी। क्या होता है? तपस्विनी। तपस्विनी में सी की मात्रा छोटी और नी की मात्रा बड़ी आती है। तो ऑप्शन नंबर 1 है वो आपका बिल्कुल राइट है। अगला क्वेश्चन आपका है, निम्नलिखित प्रश्न में 4 विकल्पों में से उस विकल्प का चयन कीजिए जो उपसर्ग से बना है। ये क्वेश्चन आपका उपसर्ग से। देखिए पहला आपका ऑप्शन है दक्षिणी, दूसरा आपका ऑप्शन है पर्वतीय, तीसरा आपका ऑप्शन है संसार और 4 नंबर आपका ऑप्शन है तैयारी। तो देखिए आपको सबसे पहले क्वेश्चन ढंग से पढ़ना है, उसमें पूछ रहा है कि आपको उपसर्ग पूछ रहा है और पहला ही पहला जो आपका जो ऑप्शन दे रखा है उसमें आपके दे रखा है प्रत्यय। तो सबसे पहले आपको क्या पढ़ना है, क्वेश्चन बड़ी ही सतर्कता से पढ़ना है। तो उपसर्ग पूछा है तो उपसर्ग कहते किसे हैं? उपसर्ग किसे कहते हैं? वे शब्दांश जो किसी भी शब्द के पूर्व में जुड़ के उसके अर्थ में जो परिवर्तन कर देते हैं उसे क्या कहते हैं? उपसर्ग कहते हैं। और प्रत्यय वे शब्दांश जो किसी शब्द के अंत में जुड़ के उसके अर्थ में परिवर्तन कर देते हैं उसे प्रत्यय कहते हैं। तो आपको डिफरेंस है वो देखना है, पूछ रहा क्या है, उपसर्ग पूछ रहा है। अब देखिए पहले ऑप्शन की बात करते हैं दक्षिणी। अब दक्षिणी जो शब्द की बात करें, दक्षिणी शब्द का विखंडन कीजिए। दक्षिणी का विखंडन होगा दक्षिण प्लस ई, दक्षिण प्लस ई होगा। तो ई अंत में जुड़ रहा है, अंत में जुड़ रहा है मतलब प्रत्यय, यानी कि इसमें पूछा है उपसर्ग, तो ये पहला ऑप्शन आपका गलत हो गया। अब दूसरे ऑप्शन की बात करते हैं पर्वतीय। पर्वतीय शब्द की बात करें, पर्वतीय शब्द की बात करते हैं तो इसका खंडन होगा पर्वत प्लस ई।
पर्वत प्लस ई। अब इसमें भी अंत में जुड़ रहा है किसी वैसे शब्दांश, ऐसे शब्दांश जो किसी शब्द के अंत में जुड़ के उसके अर्थ में परिवर्तन कर रहे हैं उन्हें तो प्रत्यय के नाम से जानते हैं ना अपन, और अपन से पूछा है उपसर्ग, तो ये भी क्या हो गया, गलत हो गया। क्यों? क्योंकि इसमें ये क्या है, प्रत्यय है। अब तीसरा आपका ऑप्शन है संसार। संसार शब्द की बात करते हैं, संसार का विखंडन करेंगे तो आ जाएगा सम प्लस सार। शब्द को तोड़ना सीखो, सबसे बड़ी बात। अब संसार में देखिए सार है वो मूल शब्द है और सम क्या है, उपसर्ग है, तो ये क्या आ गया आपका, सम उपसर्ग आ गया, यानी कि ऑप्शन नंबर 3 है वो आपका बिल्कुल राइट है। 4 नंबर आपका ऑप्शन है तैयारी। तैयारी जो है क्या है, रूढ़ शब्द है, उसका विखंडन नहीं होता है। तो देखिए दक्षिणी पर्वतीय, इन दोनों में तो क्या है, प्रत्यय है, ई और ई ए। बात करते हैं संसार की, तो संसार में सम है वो क्या है, उपसर्ग है, तो ऑप्शन नंबर सी आपका बिल्कुल राइट। अगले क्वेश्चन की बात करते हैं, राहुल ने दुकान खरीदी। राहुल ने दुकान खरीदी, रिक्त स्थान उसके मामा की थी। इस वाक्य में किसी एक शब्द के प्रयोग से वाक्य है वो मिश्र वाक्य का उदाहरण बनेगा। तो देखिए वही बात है, वही फंडा है अभी अभी जो मैंने बताया था, क्या, ऑप्शन उठाओ टिकाओ, ऑप्शन उठाओ और टिकाओ। तो पहला आपका ऑप्शन है चचेरा, दूसरा है पिता के, तीसरा है सहोदर और 4 नंबर है आपका जो। एक एक उठाओ, एक एक उठाओ, ऑप्शन उठाने, ऐसे नहीं उठाने और किसी को नहीं उठाना, ऑप्शन उठाओ। चचेरा, देखिए पहला ऑप्शन रखते हैं चचेरे। बोलिए शब्द है, वाक्य को बोल के देखिए, राहुल ने दुकान खरीदी, चचेरे उसके मामा की थी। जम रहा है क्या? ऑप्शन को रखो और बोल के देखो उसको। राहुल ने दुकान खरीदी, चचेरे उसके मामा की थी। ये तो भाई अच्छा नहीं लग रहा है, मेरे को ही नहीं लग रहा है कि आपको भी, अपन को नहीं लगना, एग्जामिनर को लगना है। तो देखिए चचेरा ये नहीं जम रहा, मतलब ऑप्शन नंबर 1 है वो आपका गलत हो जाएगा। दूसरा है पिता के, दूसरा है पिता के, ये रख के देखिए, राहुल ने दुकान खरीदी, पिता के उसके मामा की थी। ये तो बिल्कुल ही उल्टा पुल्टा हो गया, ये तो खिचड़ी सी हो गई है ना, तो ये तो वैसे ही गलत हो गया, तो 2 नंबर ऑप्शन भी आपका गलत है। अब तीसरा है सहोदर, तीसरा है सहोदर, सहोदर शब्द को रखिए। राहुल ने दुकान खरीदी, सहोदर उसके मामा की थी, सहोदर उसके मामा की थी, तो ये भी नहीं जम रहा है। देखो बात राहुल ने दुकान खरीदी, तो दुकान के बारे में बात हो रही है, तो दुकान सहोदर थोड़ी होगी। सहोदर क्या होता है, एक ही मात्रा से, एक ही जो माता है उससे उत्पन्न जो पुत्र या पुत्रियां होती हैं उन्हें सहोदर या सहोदरा कहा जाता है। तो देखिए 4 नंबर आपका ऑप्शन है जो, जो ऑप्शन को रखिए रिक्त स्थान पे। राहुल ने दुकान खरीदी जो उसके मामा की थी, कौन, दुकान थी, तो ऑप्शन नंबर 4 है वो बिल्कुल जम रहा है इस पे।
तो ऑप्शन नंबर 4 आपका बिल्कुल राइट हो जाएगा कि राहुल ने दुकान खरीदी जो उसके मामा की थी। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित प्रश्न में 4 विकल्पों में से उस सही विकल्प का चयन कीजिए जिसमें दिए गए पर्यायवाची शब्द का सही अर्थ है। आपका जो शब्द है वो है मछली। मछली शब्द की बात करते हैं, मछली शब्द का क्या पूछा है? पर्यायवाची पूछा है। तो पहला आपका ऑप्शन है सिखी, दूसरा आपका ऑप्शन है मत्स्य, तीसरा आपका ऑप्शन है सहायक, 4 नंबर आपका ऑप्शन है सावक। बताइए आंसर फटाफट। पर्यायवाची पूछा है मछली का, तो देखिए मछली का पर्यायवाची होता है मीन, मत्स्य, ये आपके मछली के पर्यायवाची होते हैं। तो देखिए इसमें मछली का पर्यायवाची क्या दे रखा है? मत्स्य। ऑप्शन नंबर बी है वो आपका बिल्कुल राइट है। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन है आपका, निम्नलिखित प्रश्न में 4 विकल्पों में से उस विकल्प का चयन कीजिए जो क्रिया के भेद वाला सही विकल्प है। ये क्वेश्चन आपका क्रिया से। तो देखिए वाक्य क्या है? अध्यापिका छात्रों से गृह कार्य करवाती है। अध्यापिका है वो छात्रों से गृह कार्य करवाती है। क्रिया कहते किसे हैं? देखिए क्रिया क्या होती है, देखो पहला आपका ऑप्शन है रसल क्रिया, दूसरा आपका ऑप्शन है नाम धातु क्रिया, तीसरा है पूर्वकालिक क्रिया और 4 नंबर है आपका प्रेरणार्थक क्रिया। आप देखो ये क्वेश्चन करने से पहले थोड़ा सा क्रिया के बारे में जानते हैं। क्रिया की बात करें तो क्रिया कहते किसे हैं? किसी कार्य को, किसी भी कार्य को करने या होने का जो बोध होता है उसे ही क्या कहते हैं? क्रिया कहते हैं। तो देखिए एक क्वेश्चन आपका आता है यहाँ से, ये क्वेश्चन आपका सीधा उठता है और बहुत बार पूछा गया, क्रिया का मूल रूप। क्रिया का मूल रूप क्या होता है? तो क्रिया का मूल रूप होता है धातु। धातु होती है वो क्रिया की क्या होती है? आत्मा होती है। ये दोनों क्वेश्चन है अलग अलग टाइप से पूछे हुए एग्जाम में। क्रिया का मूल रूप क्या होता है और क्रिया की आत्मा किसे कहा जाता है? तो किसे कहा जाता है? धातु को। अब देखिए धातु होती है, धातु में जब अपन प्रत्यय जोड़ते हैं, धातु में अपन प्रत्यय जोड़ते हैं तो जो बनने वाला जो शब्द है उसे अपन कहेंगे क्रिया। तो धातु प्लस प्रत्यय बराबर क्रिया हो जाएगा। बात करें क्रिया के भेद की, तो क्रिया के दो भेद होते हैं। क्रिया के दो भेद होते हैं, एक होता है सकर्मक क्रिया, एक होता है सकर्मक क्रिया, एक होता है अकर्मक क्रिया।
एक होता है अकर्मक क्रिया। सकर्मक क्रिया कौन सी होती है? ऐसी क्रियाएं जिनमें कर्म है वो मौजूद होता है उसे क्या कहते हैं? सकर्मक क्रियाएं। और जिनके साथ कर्म मौजूद नहीं होता है उसे क्या कहते हैं? अकर्मक क्रिया। तो ये हो गई आपकी क्रिया की बात। किसी कार्य का करने या होने का जो बोध होता है उसे क्रिया कहते हैं। क्रिया का मूल रूप या क्रिया की आत्मा धातु को कहते हैं। जब धातु में प्रत्यय को जोड़ते हैं तो बनने वाला शब्द है वो क्या होता है? क्रिया होता है। क्रिया के दो भेद होते हैं, सकर्मक क्रिया और अकर्मक क्रिया। अब देखिए क्वेश्चन देखते हैं, क्या पूछा है? अध्यापिका छात्रों से गृह कार्य करवाती है। क्या करवाती है? गृह कार्य करवाती है। पहला आपका ऑप्शन है रसल क्रिया, दूसरा है नाम धातु क्रिया, तीसरी है पूर्वकालिक क्रिया और 4 नंबर है प्रेरणार्थ क्रिया। देखिए बात करते हैं एक एक ऑप्शन की। पहला देखिए ऑप्शन आपका नाम धातु क्रिया, तो हिंदी में है वो नाम धातु नाम की कोई क्रिया नहीं होती है। नाम धातु नाम की कोई क्रिया नहीं होती है, कोई क्रिया नहीं होती है। अब देखिए क्रिया होती किसे है, होती क्या है? जब धातु में प्रत्यय जोड़ते हैं तो क्रिया बनती है, लेकिन नाम धातु नाम की कोई क्रिया नहीं होती है, क्योंकि इसमें धातु न जुड़ के प्रत्यय के साथ संज्ञा या सर्वनाम शब्द जुड़ते हैं और बनने वाला जो शब्द है वो क्या बनता है? क्रिया बनता है। अगला है पूर्वकालिक क्रिया। ऐसी क्रियाएं जो पूर्व में ही समाप्त हो चुकी हैं उसे क्या कहेंगे? पूर्वकालिक क्रिया। लास्ट है प्रेरणार्थक क्रिया। प्रेरणार्थक क्रिया की बात करें तो प्रेरणार्थक क्रिया में जो कर्ता होता है वो स्वयं कार्य न करके दूसरों को कार्य करने के लिए प्रेरणा करता है, उसे क्या कहते हैं? प्रेरणार्थक क्रिया। तो देखिए अध्यापिका है वो छात्रों से गृह कार्य करवाती है, यानी कि वो खुद कार्य नहीं कर रही है, खुद नहीं कर रही है यानी दूसरों को कार्य करने के लिए प्रेरित कर रही है, तो कौन सा हो जाएगा? प्रेरणार्थक क्रिया। ऑप्शन नंबर 4 है वो आपका बिल्कुल राइट है। अगला क्वेश्चन आपका, दिए गए शब्द के विपरीत अर्थ वाला विकल्प चुनिए, यानी कि विलोम शब्द पूछा गया है। शब्द क्या है आपका? कृष्ण। पहला आपका ऑप्शन है काला, दूसरा आपका ऑप्शन है शुक्ल, तीसरा है आपका सफेद और 4 नंबर आपका ऑप्शन है हरा। आंसर बताइए फटाफट। ये भी फंसने वाला क्वेश्चन है, देखने में लग रहा है इजी, लेकिन आप कर क्या आओगे वो मुझे पता है। कृष्ण का आप कर क्या आओगे, देखिए मुझे पता है आप जोश जोश में क्या लगाओगे, वाह इतना इजी क्वेश्चन कैसे दे दिया। वो आपका इजी क्वेश्चन आपका सही करवाने के लिए नहीं दिया, वो आपका गलत करवाने के लिए दिया है और आप करके भी आते हो ऐसा। क्या कृष्ण का विलोम पूछा है, क्वेश्चन ढंग से पढ़ते नहीं हो, लगा देते हो ठीक। कृष्ण का अर्थ होता है काला, ना कि विलोम होता है। तो देखिए कृष्ण के विलोम की बात करें तो कृष्ण का विलोम होता है शुक्ल।
और जो काला होता है वो कृष्ण का अर्थ होता है, तो क्वेश्चन को ढंग से पढ़िए। और जो काला का विलोम बात करें तो उसका होता है सफेद यानी कि व्हाइट, ये इसका विलोम हो जाएगा। कृष्ण का क्या होगा? शुक्ल हो जाएगा। इसके अलावा अथय का क्या हो जाएगा? इति हो जाएगा। उन्मुख का क्या हो जाएगा? विमुख हो जाएगा। इसके अतिरिक्त दो तीन और है देखिए जो कई बार एग्जाम में पूछते हैं। देखिए सदाचार का कदाचार हो जाएगा, सदाचार का कदाचार हो जाएगा। एक होता है आमिष, आमिष का होगा, आमिष का आपका हो जाएगा निरामिष। एक होता है उपतेका, उपतेका, उपतेका का विलोम होता है अधितेका, उपतेका का विलोम होता है अधितेका। तो इनको भी थोड़ा सा ध्यान रखना है, कई बार एग्जाम में पूछे हुए हैं। तो देखिए कृष्ण का विलोम क्या हो जाएगा? शुक्ल। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। उस विकल्प का चयन कीजिए जो सही संधि विच्छेद वाला विकल्प है। ये क्वेश्चन आपको करना है। संधि का क्वेश्चन आपका गलत नहीं होना चाहिए। संधि का आंसर मैं नहीं बताऊंगी, फटाफट आंसर कीजिए। दिए गया विकल्प कौन सा है वो संधि सही है उसमें। पहला आपका ए प्लस के, दूसरा आपका ए के प्लस के, तीसरा है आपका 1 प्लस 1 और 4 नंबर है आपका ए प्लस के। तो देखिए ऑप्शन उठाते हैं अपन 3 नंबर 1 प्लस 1 की बात करें। देखिए सबसे पहले तो कितनी बार बोल दिया मैंने आपको, कोई भी शब्द है उसका खंडन करते समय सबसे पहले उसको बोलिए, फिर उसमें मूल शब्द निकालिए। मूल शब्द कहाँ लिखोगे? प्लस के बाद में मूल शब्द लिखिए, जो बचता है वो पहले लिखिए, और जैसे जहां जहां जैसे जैसे परिवर्तन हो रहे हैं वो ही संधि का नाम है। देखिए 1 प्लस 1 लेते हैं। अब 1 प्लस 1 में ए प्लस ए हो रहा है और 1 प्लस 1 को जब जोड़ते हैं तो शब्द आपका बनता है 1 का 1, और एक एक शब्द है मतलब ए प्लस ए मिलके क्या बन रहा है? डबल मात्रा बन रही है। मतलब संधि कौन सी हो गई? वृद्धि हो रही है स्वर में, तो संधि का नाम भी क्या हो जाएगा? वृद्धि संधि हो रही है। अब पहला आपका ऑप्शन है ए प्लस के एक। अब देखिए एक एक शब्द की बात करते हैं, एक एक शब्द लीजिए और एक एक जो आपका ऑप्शन है वो उठाइए। अब यहाँ देखिए ए प्लस केक, केक कोई मूल शब्द होता है क्या? बाकी देखिए पीछे क्या बचा है, ए है वो अकेला कोई शब्द है वो नहीं बनता है। दूसरा आपका ऑप्शन है ए के, फिर देखिए इधर देखिए कै मूल शब्द होता है क्या? तो देखिए 2 नंबर भी कट गया। तीसरा आपका बिल्कुल राइट है। चौथा ऑप्शन है आपका, देखिए स्टार्ट ही ए से हो रहा है तो आप ए कहाँ से ला रहे हो, तो ऑप्शन नंबर 3 है वो आपका बिल्कुल राइट है।
देखिए संधि है, संधि में दोबारा से रिपीट करती हूँ, ए यानी कि एक मात्रा से टूटने वाला शब्द, यदि कोई भी शब्द है वो एक मात्रा से टूट रहा है मतलब संधि कौन सी? गुण संधि। यदि कोई शब्द है वो य व और र से टूट रहा है तो संधि कौन सी? यण संधि। यदि कोई शब्द है वो यदि अ, आय, अव और आव से टूट रहा है तो संधि कौन सी? अयादि संधि। और यदि स्वर में जो वृद्धि हो रही है, यदि किसी शब्द में स्वर में वृद्धि हो रही है तो वृद्धि संधि, और यदि दो समान स्वर मिल रहे हैं तो वहां पे दीर्घ संधि। और ये सारे पार्ट है वो किसके हैं? स्वर संधि के। तो देखिए स्वर संधि है उसके पार्ट होते हैं 5, 5 इसके भेद होते हैं, और इसी में आते हैं ये गुण, वृद्धि, अयादि, दीर्घ और वृद्धि। देखिए इसमें देखिए आपका ऑप्शन नंबर 3 है वो आपका बिल्कुल राइट हो जाएगा। 1 + 1 बराबर क्या हो जाएगा? 1 1। अगला है रिजु का विलोम शब्द है। रिजु जो शब्द है उसका विलोम शब्द बताइए। पहला आपका ऑप्शन है कुटिल, दूसरा आपका ऑप्शन है सरल, तीसरा आपका ऑप्शन है सीधा, और 4 नंबर आपका ऑप्शन है शालीन। तो बताइए रिजु जो शब्द है उसका विलोम, तो रिजु का विलोम होगा, रिजु का विलोम होगा वक्र। अब बात करें अर्थ की, तो रिजु शब्द का अर्थ होता है टेढ़ा या मेढ़ा, टेढ़ा मेढ़ा रिजु का अर्थ होता है। तो वक्र का क्या हो जाएगा? सरल। वक्र का क्या हो जाएगा? सरल। तो रिजु का विलोम पूछा है, तो देखिए इसमें वक्र है वो ऑप्शन में नहीं दिया गया है, तो आपका आंसर कौन सा हो जाएगा? सरल। देखिए सरल और सीधा होते तो ये भी सिमिलर है, लेकिन रिजु का जब विलोम की बात करते हैं उसके अर्थ के आधार पर विलोम पूछा है, तो रिजु का विलोम क्या हो जाएगा? सरल हो जाएगा। तो ऑप्शन नंबर 2 है वो आपका बिल्कुल सही है। अगला है मीनाक्षी शब्द के लिए सही कर्मधारय समास के विग्रह का विकल्प चुनिए। अब देखिए मीनाक्षी शब्द दिया गया है, तो पहला आपका ऑप्शन है मीन की आंख, दूसरा आपका ऑप्शन है मीन के समान अक्ष, 3 नंबर आपका ऑप्शन है मीन रूपी अक्ष, और 4 नंबर आपका ऑप्शन है मीन और आंख। आंसर बताइए फटाफट। मीनाक्षी शब्द में कर्मधारय समास होता है और उसका समास विग्रह पूछा, तो देखिए बात करें मीनाक्षी शब्द की, मीनाक्षी जो शब्द है उसके समास विग्रह की बात करें तो उसका समास विग्रह होगा मीन के समान अक्षी, मीन के समान अक्षी। तो मीन के समान अक्षियों वाली, मीन यानी मछली, मछली के समान, यहाँ पे अर्थ नहीं लिखना है, जो वर्ड में जो शब्द दिया गया है उसी को एज it is लिखना है। इसका यदि अर्थ लिख दोगे तो ये भी गलत हो जाएगा, यानी कि मीन के स्थान पे यदि मत्स्य या फिर मछली शब्द का आपने प्रयोग कर लिया तो वो भी गलत हो जाएगा। तो देखिए मीनाक्षी का समास विग्रह होगा मीन के समान अक्षियों वाली। समास की बात करें तो कर्मधारय समास। अब थोड़ा सा कर्मधारय समास के बारे में बात करें कर्मधारय अपना जो समास है उससे कई बार क्वेश्चन पूछ लेते हैं। कर्मधारय समास का क्या फंडा है? कर्मधारय समास में होते हैं अपने, एक तो होता है विशेष्य, एक होता है विशेष्य, एक होता है विशेषण। इसके खुद के कर्मधारय समास के चार पार्ट होते हैं। इसमें एक होता है उपमान और एक होता है उपमेय। इसके चार भाग कौन से कौन से होंगे? देखिए कर्मधारय समास है वो क्या होता है? विशेष्य विशेषण कर्मधारय समास। एक होता है विशेषण विशेष्य कर्मधारय समास, फिर एक होता है उपमान उपमेय कर्मधारय समास, और एक चार नंबर होता है उपमेय उपमान कर्मधारय समास। तो इसमें जो शब्द होते हैं उनकी विशेषता बताई जाती है या फिर उसमें किसी के समान उपमा दी जाती है। तो जो मीनाक्षी शब्द है उसमें क्या बताई गई है? उसमें उपमा दी गई है। किसकी? मछली की दी गई है। किसको दी गई है? आंखों को दी गई है। तो इसमें कौन सा हो जाएगा? कर्मधारय समास। अगला आपका क्वेश्चन है, इसमें देखिए मीन के समान अक्षी, ऑप्शन नंबर बी आपका बिल्कुल सही हो जाएगा। आगे बात करते हैं, अवनी का विलोम शब्द क्या है? अवनी जो शब्द है उसका विलोम शब्द पूछा है, बताइए। पहला आपका ऑप्शन है धरा, दूसरा आपका ऑप्शन है शंख, तीसरा आपका ऑप्शन है अंबर, और चार नंबर आपका ऑप्शन है स्वामी। आंसर बताइए फटाफट। विलोम शब्द पूछा है अवनी का, तो देखिए अवनी का विलोम होता है अंबर, अवनी का विलोम होता है अंबर। अब बात करें धरा शब्द की, तो धरा शब्द है वो भी पृथ्वी का ही समानार्थी शब्द होता है और पृथ्वी को ही अवनी बोलते हैं। यानी कि धरा, पृथ्वी और अवनी ये तीनों क्या है? सिमिलर वर्ड है, समानार्थी शब्द हैं। अंबर है वो आकाश को बोलते हैं और स्वामी जो शब्द है उसके ऑपोजिट की बात करें तो उसका होता है दास। तो अवनी का विलोम क्या हो जाएगा? अंबर। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला आपका क्वेश्चन है, निम्नलिखित प्रश्न में चार विकल्पों में से उस विकल्प का चयन कीजिए जो देशज शब्द का सही विकल्प है। आंसर बताइए फटाफट। देशज शब्द पूछा गया है। पहला आपका ऑप्शन है आमदनी, दूसरा आपका ऑप्शन है देहात, तीसरा आपका ऑप्शन है खटपट और चार नंबर आपका ऑप्शन है मलाई। आंसर बताइए फटाफट। देशज शब्द पूछा है, ये आंसर तो आपको बता ही देना चाहिए। तो देखिए देशज शब्द है अपना खटपट। जैसे कि अपने जैसे दो भाई मान लो या दो बहनों में लड़ाई हो जाती है तो अपन लोकल लैंग्वेज में क्या यूज वर्ड है वो यूज करते हैं खटपट का, यानी कि क्या हो गई इनमें खटपट हो गई, तो वो क्या अपना देशज शब्द है। देशज शब्द है वो आप जैसे कि जनरली यूज करते हैं अपनी लोकल लैंग्वेज में, उनको देशज शब्द बोलते हैं। एक होते हैं तत्सम शब्द होते हैं, देखिए एक तो होते हैं तत्सम शब्द, एक होते हैं तद्भव शब्द, एक होते हैं आपके देशज शब्द और एक होते हैं आपके विदेशज शब्द।
अब देखिए तत्सम शब्द कौन से होते हैं? देखिए ऐसे शब्द जो संस्कृत भाषा से हिंदी में आए, यानी कि संस्कृत भाषा से लाए गए थे उन शब्दों को, लेकिन उनको बिना किसी परिवर्तन के एज it is ही उनकी हिंदी की व्याकरण में उनका प्रयोग किया जाने लगा, तो उन्हें क्या कहा गया? तत्सम शब्द। एक होते हैं तद्भव शब्द। तद्भव शब्द ऐसे शब्द जो संस्कृत भाषा से हिंदी भाषा में आए, लेकिन सैकड़ों वर्षों तक प्रयोग में लिए जाने के कारण और लेखन और बोलने की सुविधा की दृष्टि से उनके अर्थ में धीरे धीरे परिवर्तन कर लिया गया, यानी कि लंबे समय तक घसीटने पीटने के कारण उसके अर्थ में परिवर्तन हो गया, वो अपनी सुलभता की दृष्टि से अपन ने उनके अर्थ में परिवर्तन कर लिया, तो उन्हें क्या कहेंगे? तद्भव शब्द। एक होता है देशज शब्द। देशज क्या होते हैं? जो अपनी लोकल लैंग्वेज है उसमें अपन जो वर्ड यूज करते हैं वो क्या होते हैं? देशज शब्द, जैसे खटपट हो गया। एक होते हैं विदेशज शब्द। अब विदेशज शब्द है जैसे अरबी भाषा के आगे, फारसी भाषा के आगे, जापानी के आगे, ऐसे ही अलग अलग जो देश हैं उनसे जो वर्ड आपने ग्रहण किए हैं वो क्या आ गए? विदेशज शब्द। तो देशज शब्द कौन सा हो जाएगा आपका? खटपट। देखिए अगला क्वेश्चन आपका है, सामिष जो शब्द है उसका विलोम शब्द कौन सा होगा? सामिष शब्द का विलोम शब्द पूछा गया है। पहला आपका ऑप्शन है एमिस, दूसरा आपका ऑप्शन है निरामिष, तीसरा आपका ऑप्शन है एमिस और 4 नंबर आपका ऑप्शन है सहित। आंसर बताइए फटाफट। सामिष जो शब्द है उसके विलोम की बात करें तो उसका विलोम हो जाएगा निरामिष। क्या हो जाएगा? निरामिष। इसके अलावा देखो मैंने अभी अभी बहुत सारे जो विलोम शब्द बताए थे अलग अलग, वो भी ध्यान रखना है। जैसे अथय का इति होता है, श्री गणेश का इति श्री होता है, उन्मुख का विमुख होता है, उसी प्रकार से सदाचार का कदाचार होता है। ये भी आपको ध्यान रखना है। कई बार सीधा सीधा क्वेश्चन आता है इनमें, है ना, इजी भी होते हैं लेकिन भूल जाते हैं कई बार। तो आमिष का है, सामिष का होगा निरामिष। देखिए थोड़ा सा अपन शब्द शुद्धि के कुछ वर्ड देखते हैं। देखिए शब्द शुद्धि में बहुत बार क्वेश्चन आता है, सीधा सीधा ही आ जाता है और अपन गलती कर देते हैं। क्या बोल के नहीं देखते हैं? सबसे पहले तो अपन बोल के नहीं देखते हैं किसी भी वर्ड को, अपन आप देखते हैं यदि आपके सामने कोई भी क्वेश्चन आता है किसमें, संधि में, और संधि में भी किसमें, व्याकरण में। व्याकरण में यदि आपके सामने कोई क्वेश्चन है, कोई वर्ड है, तो सबसे पहले आप उसको बोलो, उसका खंडन करो। यदि वो अच्छा मतलब ढंग से जच रहा है, यानी कि मूल शब्द देखा आपने। देखिए यदि आपके सब सामने शब्द है गत्य अनुसार, गत्य अनुसार शब्द की बात करते हैं। अब गत्य अनुसार शब्द में संधि की बात करें तो संधि यानी बोलो सबसे पहले, यानी गत्य अनुसार बोलोगे तो आपके सामने आएगा मूल शब्द, तो प्लस के बाद में आपको लिखना है मूल शब्द। तो गत्य अनुसार में मूल शब्द की बात करें तो होता है अनुसार।
अनुसार मूल शब्द है, ये एज it is लिखना है, बचता है वो प्लस से पहले लिख दो। तो बचा क्या? गति, गति प्लस अनुसार। अब ये देखो ये जो शब्द है गत्यानुसार वो टूट रहा कहाँ से, कहाँ से टूट रहा है? यह से, यह से टूटना यानी कि यह व और र से टूट रहा है, तो संधि कौन सी हो गई? यण संधि। इसी शब्द में यदि अपन समास की बात करें तो देखिए वही फंडा है, दो भागों में बांटिए, दो शब्द आपके सामने निकल के आए हैं, गति प्लस अनुसार, तो इसका समास हो जाएगा गति के। जोड़ना घटाना कुछ भी नहीं है, एग्जामिनर अब वो आंसर आपको साथ देता है, बस समझने की देरी होती है। तो गति अनुसार में समास विग्रह होगा आपका गति के अनुसार, और समास की बात करें तो के अनुसार वर्ड है उसके अनुसार इसमें समास होगा अव्ययभावी समास। कौन सा हो जाएगा? अव्ययभावी समास। अब देखो शब्द शुद्धि वाले कुछ वर्ड्स की बात करते हैं अपन। शब्द देखिए, कुछ शब्द है जो सीधे सीधे कई बार एग्जाम में पूछे हुए हैं, आपके इस एग्जाम में भी कई बार आए हुए हैं। तो देखिए पहला आपका है देखिए नुपुर। नुपुर जो शब्द है उसमें नू तो बड़ा आता है और पू क्या होता है? छोटा आता है। दूसरा है आपका अभिष्ट। अभिष्ट जो वर्ड है उसमें भी की मात्रा बड़ी आती है और ट आता है, ना कि ठ आता है। तीसरा आपका विशिष्ट। विशिष्ट वर्ड में वी और सी छोटी आती है और ट आता है, ना कि ठ आता है। अगला है आपका स्वादिष्ट। अब देखिए स्वादिष्ट नहीं होता है, क्या होता है? स्वादिष्ट, ठ आता है। एक आता है आपका गरिष्ठ, क्या होता है? गरिष्ठ। इसके अलावा देखिए एक आता है आपका, कई बार एग्जाम में पूछा हुआ है, बहुत बार गलती करते हैं अपन, त्योहार शब्द में दो मात्रा लिख देते हैं, तो त्योहार जो शब्द है उसमें मात्रा कितनी आएगी? एक मात्रा। इसके अलावा देखिए अगला है आपका उज्जवल शब्द की बात करें तो उज्जवल शब्द में जय है वो डबल आते हैं और दोनों क्या आते हैं? आधे आते हैं। उज्जवल से ही बनता अपना प्रोज्वल। प्रोज्वल में भी दोनों जो जय है वो आधे आते हैं, क्योंकि प्रोज्वल का जब विखंडन करते हैं तो मूल शब्द अपने पास क्या निकल के आता है? उज्जवल आता है, और उज्जवल में दोनों जय आधे आते हैं। इनके अलावा देखिए अपन बोलते हैं श्राप। श्राप जो शब्द है वो वर्तनी की दृष्टि से गलत होता है और अपन बहुत बार सीधा बोलते हैं श्राप। श्राप नहीं होता है, शुद्ध क्या होता है शब्द? श्राप। शुद्ध क्या होता है? साप। इसके अलावा देखिए बहुत ही देखिए नॉर्मल सा वर्ड है, आपको लगेगा ये तो अपन सही कर ही देंगे। देखिए बारात होता है, एक होता है बारात और एक होता है बारात। कौन सा यूज करते हैं अपन? बारात करते हैं ना। तो बारात जो शब्द का अर्थ तो देखिए बिल्कुल ही उल्टा निकल गया। किसी की शादी में आप बारात शब्द है वो यूज मत करना, क्योंकि अर्थ सुनिए इसका। बारात का अर्थ होता है शव यात्रा।
बारात का अर्थ होता है शव यात्रा। तो जो अपन जो बारात बोलते हैं, जो शादी में जो बारात होती है वो बारात नहीं होती है, क्या होती है? बारात होती है। तो ध्यान रखिए, बारात ना कि बारात, बारात यानी शव यात्रा। तो ये जो शब्द है इनको भी आपको ध्यान रखना है, ये कई बार एग्जाम में पूछे हुए हैं, इनको अलग से लिख दिया आपके लिए। अगला क्वेश्चन है, लास्ट आपका क्वेश्चन है, पीयूष शब्द का अनेकार्थी शब्द है। पीयूष जो शब्द है उसका अनेकार्थी शब्द कौन सा है? पहला आपका ऑप्शन है नीर, दूसरा आपका ऑप्शन है देवता, तीसरा आपका ऑप्शन है अमृत और 4 नंबर आपका ऑप्शन है विघ्न। आंसर बताइए फटाफट। पीयूष शब्द का अनेकार्थी शब्द है, तो पीयूष जो शब्द है, पीयूष शब्द का अनेकार्थी शब्द होगा अमृत, दूध। अनेकार्थी शब्द क्या होते हैं? देखिए पीयूष का अनेकार्थी होता है अमृत, इसके अलावा पीयूष का होता है दूध। तो अनेकार्थी शब्दों में ऑप्शन नंबर 3 आपका बिल्कुल राइट है। देखिए career bnao जो टीम है वो आपके लिए लगातार मेहनत कर रही है। रोज देखो मेरी हिंदी की क्लास आ रही है 7 बजे से, 25 क्वेश्चन विद एक्सप्लेन आपके आ रहे हैं। तो मेहनत कीजिए अच्छे से और दीजिए अपने सपनों को उड़ान। रोज 7 बजे आइए हिंदी की क्लास में, 8 बजे आइए रोज आपकी मैथ की क्लास में, और 9 बजे हरीश सर जो हमेशा आपके लिए लाइव आते हैं, तो जुड़िए उनके साथ और दीजिए अपने सपनों को उड़ान। तो आज आपके 25 क्वेश्चन है वो पूरे हो चुके हैं, अच्छे से एक्सप्लेन कर लिए। देखिए यदि आपने पीछे वाले वीडियो नहीं देखे हैं तो एक बार पीछे वाले वीडियो भी देख लेना, क्योंकि क्वेश्चन सारे सेलेक्टिव हैं, अच्छे अच्छे क्वेश्चन हैं, कई क्वेश्चन तो आपको एज it is ही मिल जाएंगे। तो आज के लिए इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए bye bye, take care, keep learning and keep exploring.